नमस्कार दोस्तो आज हम बात करेंगे यजुर वेद के बारे में यजुर वेद के अंदर यग और हवन करने का विदान है यजुर मतलब पूजा और वेद मतलब ग्यान और रिग वेद के बाद में दूइते नंबर पर यजुर वेद ही आता है और इसके अंदर रिग वेद के मंतर हैं और ये एक गद्यात्मक गरंत है गद्यात्मक गरंत का अर्थ है यग में कहे जाने वाले गद्यात्मक मंतर को यजुस कहते हैं यजुर वेद के दो प्रकार होते हैं एक शुकल और एक कृष्ण वेद आज के लिए बसे छोटी सी जानकारी और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेयर कीजिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में बहुत जल्द स्टे सेफ